हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका G S I Q education के इस यूट्यूब चैनल पे। तो आज से हम लोग बिहार का इतिहास यानी कि बिहार स्पेशल जो है, जो भी बीपीएससी या फिर बीपीएससी प्रीलिम्स में या फिर बीपीएससी के बीपीएससी से रिलेटेड जो भी एग्ज़ाम है, जैसे बीपीएससी मेंस में भी इससे प्रश्न पूछे जा सकते हैं। उसके बाद से फिर आपको आ, बिहार दरोगा का हो गया, ईएसआई का हो गया, इन्फोर्समेंट सब इंस्पेक्टर जो है उससे हो गया, या बिहार पुलिस का हो गया, या फिर बिहार के जितने भी एग्ज़ाम हैं जिसमें बिहार स्पेशल की वरीयता दी जाती है, जिससे प्रश्न पूछे जाते हैं, उसको मैं इस इस पीडीएफ के माध्यम से मैं आप लोगों को करवाऊंगा। तो ये ये जो है इसमें हम सबसे पहले क्या करेंगे कि बिहार स्पेशल में हम बिहार का इतिहास के बारे में हम लोग जानने की कोशिश करेंगे। और चलिए, आप लोग अगर इस चैनल पे नए हैं तो फिर आप लोग फटाफट इस चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, ताकि फिर नेक्स्ट एपिसोड जब भी आए वो आप लोगों के पास सीधे आ, वो आप लोगों के पास अपडेट उसका मिल नोटिफिकेशन मिल जाए। और हाँ, टेलीग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप लोग उसको ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, तो ये बिहार का जो इतिहास है, तो इस ये जो हम बिहार स्पेशल जो चला रहे हैं तो ये ऑब्जेक्टिव टाइप का होगा। और आप लोगों को रेफरेंस बुक के लिए मैं बता दूं कि ये बिहार एक परिचय एक पुस्तक का नाम है जो इम्तियाज़ अहमद एवं रजनीश कुमार के द्वारा लिखा गया है, और ये बहुत ही अच्छी पुस्तक है। इससे बिहार स्पेशल का एक भी प्रश्न आपको नहीं छूटेगा। तो आप लोगों से इतना रिक्वेस्ट है कि बस इस वीडियो को एक से दो बार देखिए। मैं हर एक दिन आप लोगों के लिए एक एक सीरीज लेकर के आऊँगा और बहुत जल्द ही कोशिश करूँगा कि वन वीक के अंदर में इसको मैं ख़त्म कर दूँ। ठीक है, तो आप लोग क्या कीजिए, जुड़े रहिए इस यूट्यूब चैनल के थ्रू और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अपने दोस्तों को बता दीजिए कि आ, ये यहाँ पे बिहार स्पेशल का ये आ, मतलब आ, बिहार स्पेशल का लेक्चर यहाँ पे अवेलेबल है। ठीक है, तो चलिए बिना देरी किए हुए शुरू करते हैं। हम बिहार का इतिहास से शुरू करेंगे और इसमें जो सबसे पहला हम लोग देखेंगे इतिहास के स्रोत। ठीक है, तो बिहार के जो इतिहास के स्रोत जो है, तो क्वेश्चन देखेंगे कि प्राचीन बिहार के इतिहास के जन इतिहास की जानकारी के मुख्य स्रोत कौन-कौन से हैं। तो भ, भग्ना अवशेष है, यात्रा वृत्तांत, अभिलेख, सिक्के, धार्मिक ग्रंथ, इसमें से कौन-कौन से सही होंगे? तो इसका उत्तर जो होगा वो डी होगा, यानी कि एक दो तीन चार और पाँच, यानी कि सभी होंगे, यानी कि भग भग्नावशेष, यात्रा वृत्तांत, अभिलेख, सिक्के एवं धार्मिक ग्रंथ सभी होंगे। नेक्स्ट देखते हैं कि दो नंबर कि प्राचीन पाटलिपुत्र के संबंध में जानकारी के स्रोत हैं, तो कौन से हैं? तो इसमें भग्नावशेष है, यात्रा वृत्तांत है, धार्मिक ग्रंथ है, यानी कि उपयुक्त सभी है, तो इसका आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखते हैं कि बिहार में मौर्यकालीन अभिलेख कहाँ से प्राप्त हुए हैं। तो मौर्यकालीन अभिलेख जो प्राप्त हुए हैं तो इसमें देख लेंगे, इसका आंसर होगा सी, यानी कि दो नंबर से, यानी कि लौरिया अरेराज से। ठीक है, तीन नंबर यानी कि लौरिया नंदनगढ़ से, और फिर चार नंबर यानी कि सहसाराम से, और पाँच यानी कि रामपुरवा से, यानी कि जो प्राप्त हुए हैं लौरिया से, नंदनगढ़ से और सहसाराम से और रामपुरवा से।
नेक्स्ट देखते हैं कि अशोक का लघु शिलालेख जो एक था वो कहाँ से प्राप्त हुआ है? तो वो सासाराम से प्राप्त हुआ। इसका आंसर ये होगा, सासाराम से प्राप्त हुआ है। बिहार से प्राप्त मौर्यकालीन अभिलेखों की भाषा क्या है? तो वो जो है वो अभिलेखों की भाषा क्या है? प्राकृत है। नेक्स्ट देखते हैं कि बिहार से प्राप्त मौर्यकालीन अभिलेखों की लिपि क्या है? तो वो है ब्राह्मी है। ठीक है, नेक्स्ट आगे देखते हैं कि बिहार में मौर्यकालीन अभिलेख जो है वो किस स्थान से प्राप्त नहीं हुए हैं? तो ये जो होगा पाटलिपुत्र से नहीं प्राप्त हुए हैं, बाकी लौरिया अयरा से प्राप्त हुआ है, सासाराम से प्राप्त हुआ और लौरिया नंदनगढ़ से प्राप्त हुआ है। मौर्यकालीन स्थापत्य कला के साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुए हैं? तो इसमें पाटलिपुत्र से भी प्राप्त हुए हैं, बराबर से भी प्राप्त हुए हैं और राजगृह से भी, यही बराबर की गुफाएं हैं वहाँ से भी प्राप्त हुए हैं, राजगृह से भी प्राप्त हुए हैं। तो इसलिए इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि उपयुक्त सभी। नेक्स्ट देखते हैं कि बिहार पर गढ़वालों के आधिपत्य का प्रमाण मिलता है, तो इसका आंसर होगा मनेर के ताम्रपत्र से बिहार में बिहार पर गढ़वालों के आधिपत्य का प्रमाण मिलता है। आगे देखते हैं कि बिहार के किस तुर्क राजवंश के अभिलेख प्राप्त हुए हैं, तो तुगलक वंश के जो है वो अभिलेख प्राप्त हुए हैं। ठीक है, इसका आंसर सी हो जाएगा। बिहार के किस क्षेत्र में संबंध में वसाती नुल उन्स एक मूल्यवान स्रोत है, तो तिरहुत है। ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा तिरहुत है। नेक्स्ट देखते हैं कि बिहार आने वाले महत्वपूर्ण चीनी यात्री का नाम क्या है, तो फाहियान भी है, ठीक है, युआन चुआंग भी है और इत्सिंग भी है, यानी कि उपयुक्त सभी, यानी कि ऑप्शन डी जो है उसका सही आंसर होगा। मुगल काल में भारत में आने वाला प्रथम विदेशी यात्री कौन था? मुल्ला तकिया, अब्दुल लतीफ, मोहम्मद सादिक या फिर मुल्ला बहबानी। तो इसका आंसर हो जाएगा मुल्ला तकिया था। ठीक है, निम्नलिखित यूरोपीय यात्रियों में कौन बिहार नहीं आया था? तो ए में दिया है मैनरिक, ठीक है, Manrique, John Marshall, Francois Bernier, Peter Mundy. तो इसमें जो फ्रांसवा वर्नियर वर्नियर था वो बिहार नहीं आया था। नेक्स्ट देख लेते हैं कि बहारिस्तान गैबी किसकी रचना है? बहारिस्तान गैबी किसकी रचना है? तो मुल्ला तकिया की, या फिर मिर्जा नाथन की, या फिर मुल्ला बहबानी की, या फिर मिर्जा गुलाम हुसैन की। तो इसका जो सही आंसर होगा वो मिर्जा नाथन होगा। मिर्जा नाथन जो है बहारी बहारिस्तान गैबी इसकी रचना है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं कि मिर्तुल अहवाल किसकी रचना है? तो मिर्तुल अहवाल जो है वो मुल्ला बहबानी की रचना है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं कि मध्यकालीन मिथिला के इतिहास के स्रोत के महत्वपूर्ण कौन से हैं? तो ये कीर्तिलता भी है, कृति पताका भी है, वर्ण रत्नाकर भी है, तो इसलिए इसका आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी। बिहार में धातु प्रस्तर जुगिन अवशेष मिले हैं कहाँ से? तो चिरांद से, ये जो छपरा में वहाँ से भी मिले हैं, चेचर वैशाली से, हम सोनपुर से भी मिले हैं, मनेर से भी मिले हैं, और इसलिए इसका आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी से। ठीक है, आगे देखते हैं कि बिहार में मौर्यकालीन अभिलेख कहाँ से मिले हैं? तो लौरिया जो अरेरा जो चंपारण में है वहाँ से, लौरिया नंदनगढ़ चंपारण से, रमपुरवा चंपारण से, तो इसलिए इसका आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी से।
बिहार के गया जिले के अप, अपसर से प्राप्त अभिलेख में किस राजवंश के बारे में जानकारी मिलती है? तो परवर्ती गुप्त वंश के बारे में जानकारी मिलती है। नेक्स्ट देखते हैं कि बिहार प्रांत के आरा से प्राप्त देवबरना का लेख तथा शाहपुर पटना एवं मंदिर जो बांका में है से प्राप्त लेखों में जानकारी मिलती है तो परवर्ती युग परवर्ती गुप्त वंश के बारे में जानकारी मिलती है। जैसे कि देख लेते हैं, इसका व्याख्या है कि देवबरनाक के अभिलेख अभिलेख में परवर्ती गुप्त शासक देवगुप्त, विष्णुगुप्त एवं जीवित गुप्त द्वितीय का नाम मिलता है। आगे देखते हैं कि पाल शासकों के बारे में जानकारी मिलती है कहाँ से, तो देवपाल के मुंगेर अभिलेख से भी मिलती है, नारायण पाल एवं भागलपुर के ताम्र अभिलेख से भी मिलती है, महिपाल प्रथम के नालंदा एवं मुजफ्फरपुर अभिलेख से भी आ, इसकी जानकारी मिलती है। तो इसलिए इसका आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी, यानी कि ऑप्शन डी सही होगा। आगे देखते हैं कि बिहार के लिए सर्वाधिक प्राचीन साहित्यिक स्रोत क्या है, तो अथर्ववेद है। बिहार के लिए सर्वाधिक प्राचीन साहित्यिक स्रोत क्या है, तो अथर्ववेद है, इतना याद रखिएगा। आगे देखते हैं कि बिहार में स्थित महाजनपदों के बारे में जानकारी कहाँ से मिलती है, तो महाजनपद जो थे अंगु अंगुत्तर निकाय से मिलती है, ठीक है। और अगर यहाँ पे भगवती सूत्र रहे तो उससे भी मिलती है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं कि नालंदा के सराय टीला में उत्खनन से प्राप्त हुआ है, क्या प्राप्त हुआ है, तो पाल काल का बौद्ध विहार प्राप्त हुआ है। ओके, आगे देखते हैं कि बौद्ध साहित्य विनय पिटक एवं एवं दीर्घ निकाय से जानकारी मिलती है, तो उपयुक्त ए और बी दोनों के बारे में इसका आंसर होगा उपयुक्त ए और बी दोनों के बारे में। तो ए और बी में क्या है, तो मगध के राजतंत्र एवं वैशाली के गणतंत्रों के बारे में और मौर्योत्तर बिहार के बारे में। ओके, आगे देखते हैं कि बिहार में बड़े पैमाने पर उत्खनन कार्य करवाने वाला तथा कई प्राचीन स्थलों की खोज करने वाला पुरातत्ववेत्ता थे, कौन थे, तो कनिंघम थे, ठीक है। आगे देखते हैं कि नालंदा में स्थित बड़ा गांव जो है वो नालंदा महाविहार का पता किसने लगाया था, तो कनिंघम में लगाया था। तो वहां से दो अभिलेख भी मिले हैं जिन पर नालंदा का नाम उत्कीर्ण है। बिहार शरीफ में कुमार गुप्त प्रथम और स्कंद गुप्त पर, स्कंद गुप्त का प्रसिद्ध स्तंभ भी प्राप्त हुआ है। कनिंघम ने बोध गया के मंदिर को भी खोजा था। आगे देखते हैं कि पुरातत्ववेत्ता कनिंघम ने बिहार में खोज की, तो क्या खोज की, तो इसने मतलब उपयुक्त सभी यानी कि केसरिया जो कनिंघम ने ही केसरिया स्तूप चंपारण खोज किया, लौरिया राज का अशोक स्तंभ खोज किया, बसाड़ के अवशेषों के आधार पर वैशाली के प्राचीन स्थल को भी उन्होंने ही खोज किया था। विदेह के राजा जनक ने निष्क या सुवर्ण का सतनाम उप, उपहार में दी, यह कहाँ वर्णित है, तो बृहदारण्यक उपनिषद में वर्णित है। ओके, आगे देखते हैं बिहार से प्राप्त मौर्य अभिलेखों की लिपि जो क्या है वो क्या है, तो बिहार से प्राप्त जो आ, मतलब लिपि जो प्राप्त है तो उपयुक्त में से कोई नहीं, यानी कि उपयुक्त में से कोई नहीं, यानी कि इसमें से कोई नहीं है। तो कौन सा है? तो आप लोगों को वो है प्राकृत है, ठीक है, प्राकृत इसका आंसर होगा। ओके, इसमें प्राकृत ऑप्शन में है ही नहीं, इसीलिए उपयुक्त में से कोई नहीं। बिहार से प्राप्त पहला द्विभाषी अभिलेख किस मध्यकालीन शासक से संबंधित है? तो शेरशाह सूरी से संबंधित है। जो पहला द्विभाषी जो अभिलेख है वो शेरशाह सूरी से संबंधित है। वह पहला मुगल शासक कौन सा था जिसने अभिलेखों, अभिलेख बिहार में मिले हैं? तो अकबर था। अकबर का जो पहला मुगल शासक था जिसके अभिलेख जो हैं वो बिहार में मिलते हैं। आगे देखते हैं कि बौद्ध धार्मिक साहित्य में कौन ग्रंथ प्राचीन बिहार के इतिहास के संबंध में जानकारी का स्रोत है? तो ये है दीर्घ, दीघनिकाय, ठीक है, इसका आंसर होगा दीघनिकाय। सियर उल मुताखरीन की रचना किसने की है? सी, सियर उल मुताखरीन की रचना किसने की है? तो ये गुलाम हुसैन तबतबाई ने की है। मध्यकाल, मध्यकालीन जो बिहार से संबंधित इन स्रोतों का सही सुमेलित करना है, ठीक है, तो इसका आंसर जो होगा वो मतलब बी होगा, यानी कि ए का, ए का दो, यानी कि रियाज उस सलातीन जो है वो गुलाम हुसैन होंगे, ठीक है, और बी का एक होगा तारीख शेरशाही अब्बास सरवानी होंगे, ठीक है, सी का तीन होगा यानी कि वाकियात मुस्ताकी रिजुकुल्ला होंगे, और डी का है पाँच यानी कि अप-, अफसाना शाह जो है वो शेख कबीर होंगे, और ई का जो है वो चार है यानी कि वसाती नूल उन्स जो होंगे वो इख्तसान देहलवी होंगे। ओके, तो आप लोग इसको एक बार देख लीजिएगा। नेक्स्ट देखते हैं कि मुल्ला बहबहानी यात्री थे कहाँ के? तो ये थे ईरान के थे। मुल्ला बहबहानी यात्री ईरान के थे। मुल्ला बहबहानी यात्री, यात्री वृत्तांत से आधुनिक बिहार के बारे में जानकारी मिलती है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं कि आधुनिक बिहार के अध्ययन के लिए स्रोत कौन सा है? तो फ्रांसिस बुकानन, बुकानन द्वारा संकलित विभिन्न रिपोर्ट भी है। उसके बाद से district gazetteer, land survey and settlement report भी है, और Fort William India House correspondence series, यानी कि उपयुक्त सभी होगा। इसका आंसर डी होगा, उपयुक्त सभी। ओके, आगे देखते हैं कि कौटिल्य के अर्थशास्त्र में किस घ-, किस पहलू पर प्रकाश डाला गया है? तो राजनीतिक नीतियों पर प्रकाश डाला गया है। अपसर जो गया में है प्राप्त एक मंदिर का भगवा, भगवा, अ, भग्ना अवशेष जो प्राप्त हुए उसके दीवारों पर कथा दृश्य अंकित है किसके? तो रामायण के कथा दृश्य अंकित है। ऑप्शन सी इसका सही होगा। ओके, चलिए यहाँ से हम, अ, प्राचीन बिहार स्टार्ट करते हैं। प्राचीन बिहार को हम लोग शुरू करते हैं। तो प्राचीन बिहार में सबसे पहले हम लोग देखेंगे पूर्व ऐतिहासिक बिहार, मतलब पूर्व ऐ-, ऐतिहासिक बिहार से कौन-कौन से प्रश्न बीपीएससी में पूछे गए हैं या पू-, पूछे जाने की संभावना है। तो बिहार में पूर्व ऐतिहासिक काल का प्रारंभ होता है अनुमानतः कब से? तो चार हजार, सॉरी, चालीस हजार ईसा पूर्व से इसका आरंभ होता है ऐतिहासिक काल का। बिहार में पूर्व ऐतिहासिक काल के अवशेषों में प्राप्त हुए हैं क्या? तो ये, अ, इसका आंसर होगा डी, यानी कि एक दो तीन, यानी कि कुल्हाड़ियों के फलक, चाकू एवं खुरपी और मृदभांड। आगे देखते हैं कि बिहार में आदिमानव के निवास, आदि, आदिमानव के निवास के आरंभिक साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुई है? तो इसका आंसर होगा मुंगेर एवं नालंदा से। बिहार में आदिमानव की उपस्थिति के आरंभिक साक्ष्य किस युग के हैं? तो इसका आंसर होगा पूर्व प्रस्तर युग से हैं। ठीक है, आगे देखते हैं कि बिहार में मध्यवर्ती प्रस्तर युग के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं? तो मुंगेर से, यानी कि प्रस्तर युग, मध्यवर्ती प्रस्तर युग के साक्ष्य जो बिहार में मिले हैं वो मुंगेर से मिले हैं। नेक्स्ट देखते हैं कि बिहार में चिरांद, मतलब जो सारण में है वही जो छपरा है, एवं चेचर जो वैशाली से किस युग के अवशेष प्राप्त हुए हैं? तो नौ प्रस्तर युग के अवशेष जो प्राप्त हुए हैं वो चिरांद सारण से और चेचर वैशाली से प्राप्त हुए हैं। बिहार में ताम्र प्रस्तर युग के परवर्ती चरण के अवशेष कहाँ से प्राप्त हुए हैं? तो उपयुक्त सभी, यानी कि चिरांद से भी प्राप्त हुए हैं, चेचर से भी प्राप्त हुए हैं, सोनपुर एवं मनेर से भी प्राप्त हुए हैं। आगे देखते हैं ऐतिहासिक काल का जो आरंभ कहाँ से होता है उसके बारे में जो महत्वपूर्ण प्रश्न है उसको देखेंगे। तो बिहार सहित पूर्वी भारत में आर्यों का आगमन हुआ था, अनुमानतः कब हुआ था? तो उत्तर वैदिक काल में हुआ था, लगभग 800 ईसा पूर्व में हुआ था। बिहार सहित पूर्वी भारत में आर्यों के विस्तार में सहायक कौन था? तो लोहे का उपयोग सहायक था। आगे देखते हैं कि श्रुति, आ, देख लेते हैं कि श्रुति तथा किंवदंती के अनुसार महाभारत युद्ध के समय बिहार में मुख्य राज्य कौन-कौन से थे? तो ए और बी दोनों, यानी कि मगध तथा विदेह, अंग तथा लिच्छवी जो थे और महाभारत युद्ध के समय बिहार के मुख्य राज्य थे। वेद के अन-, वेद के किस ग्रंथ में बिहार के विदेह राज्य, राज्य में आर्यों का आगमन तथा निवास का साक्ष्य विवरण मिलता है? तो इसका ऑप्शन देखते हैं हम। तो इसका जो आंसर होगा यानी कि वो शतपथ ब्राह्मण में मिलता है, यानी कि ऑप्शन ये शतपथ ब्राह्मण। विदेह की प्रथम चर्चा शतपथ ब्राह्मण, ब्राह्मण में मिलती है। नेक्स्ट देखते हैं कि बिहार का कौन सा प्राचीन राज्य आरंभ में बहुत दिनों तक आर्यावर्त के बाहर था तथा अनार्य जाति के लोगों का आवास स्थल रहा? तो वो था मगध था। आगे देखते हैं कि बिहार में उपनिषद, उपनिषद काल में ब्राह्मण धर्म तथा ज्ञान, ज्ञान का महान केंद्र था, कौन था? तो वो, वो था वो विदेह था, यानी कि विदेह के राजा जनक प्रसिद्ध दार्शनिक थे। यह राज्य व्याकरण, साहित्य तथा दर्शन शास्त्र का महत्वपूर्ण केंद्र था। नेक्स्ट देखते हैं कि अथर्ववेद में व्रात्य शब्द का प्रयोग किस राज्य के लोगों के लिए किया गया है? तो वो मगध के लिए किया गया है। अथर्ववेद के एक सूक्त में पहली बार मगध का वर्णन मिलता है। बिहार का कौन सा राज्य उत्तर वैदिक काल का एक महत्वपूर्ण राज्य था? तो वो विदेह था। विदेह जो था उत्तर वैदिक काल का एक महत्वपूर्ण राज्य था। बिहार के भौगोलिक क्षेत्र की चर्चा सर्वप्रथम किस साहित्यिक रचना से मिलती है? तो शतपथ ब्राह्मण से मिलती है। आगे देखते हैं कि महाजनपद, महाजनपद से जो भी प्रश्न है उसको देख लेते हैं। छठी शताब्दी ईसा पूर्व में भारत में 16 महाजनपदों का उदय हुआ। इनमें से कितने महाजनपद बिहा-, वर्तमान बिहार के क्षेत्रों में स्थित थी? तो तीन, तीन जो, अ, मतलब वर्तमान बिहार में ये, अ, अ, मतलब क्षेत्रों में स्थित थी। 16 महाजनपदों में के बारे में जानकारी बौद्ध ग्रंथ अंगुत्तर निहा-, निकाय से मिलता है और जैन, जैन ग्रंथ जो था भगवती सूत्र उससे मिलता है।
ओके, आगे देखते हैं निम्न में से कौन सा महाजनपद वर्तमान बिहार के क्षेत्र में स्थित नहीं था? तो ये था वत्स। वत्स जो था वो वर्तमान बिहार के क्षेत्र में नहीं था। नेक्स्ट देखते हैं कि बिहार के किन क्षेत्रों में अंग महाजनपद स्थित था? तो ये जो था वो भागलपुर और मुंगेर में अंग मतलब महाजनपद स्थित था। और, और, और आगे देख लेते हैं कि अंग महाजनपद की जो राजधानी थी वो कहाँ थी? तो अंग जनपद की जो राजधानी थी वो चंपा थी, ठीक है, चंपा। ओके, आगे देखते हैं कि मतलब बुद्ध के समय तक चंपा की गणना भारत के छह महानगरियों में भी किया की जाती थी। नेक्स्ट देखते हैं कि बिहार के पटना तथा गया जिला का किस महाजनपद में सम्मिलित था? तो ये था मगध में पटना तथा गया जिला का सम्मिलित था। मगध महाजनपद की राजधानी कहाँ थी? तो गिरिब्रज राजगिरी राजगीर थी। आगे देखते हैं कि मगध तथा अंग जनपद को कौन सी नदी पृथक करती थी? तो ये चंपा नदी जो है उसको पृथक करती थी। बिहार में स्थित कौन सा महाजनपद आठ राज्यों का एक संघ था? तो ये वज्जी, वज्जी जो था वो आठ राज्यों का संघ था। वज्जी संघ में कौन सा राज्य सम्मिलित नहीं थी? तो चेदी, चेदी जो था वो वज्जी राज्य में सम्मिलित नहीं था। बाकी लिच्छवी, ज्ञात्रक और विदेह ये तीनों वज्जी राज्य क्षेत्र में सम्मिलित था। वज्जी संघ की राजधानी कहाँ थी? तो वज्जी संघ की राजधानी थी वैशाली, ठीक है। तो लिच्छवी की राजधानी वैशाली थी और वज्जी संघ की भी राजधानी जो थी वो वैशाली ही थी। ओके, आगे देखते हैं बिहार के भागों में स्थित कौन सा महाजनपद में गणतंत्र था? तो ये वज्जी में महाजनपद में गणतंत्र था। ईसा पूर्व छठी सदी में विश्व की प्रथम गणतंत्रात्मक व्यवस्था कहाँ थी? तो ये वैशाली में थी, ठीक है। मगध की प्रथम राजधानी कौन सी थी? तो मगध की प्रथम राजधानी जो थी वो गिरिव्रज यानी कि राजगीर में थी, राजगृह में थी। नेक्स्ट देखते हैं कि प्राचीन भारत के सोलह महाजनपदों में से एक था तो अंग था। ओके, इसका आंसर अंग होगा। आगे देखते हैं कि महाजनपद युग में पावापुरी किसकी राजधानी थी? तो इनमें से कोई नहीं है, पावापुरी इनमें से कोई, इसका आंसर होगा इनमें से कोई नहीं, ठीक है। आगे देख लेते हैं आप जैन धर्म के बारे में। जैन धर्म से कौन कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न हैं तो देखते हैं। जैन धर्म के वास्तविक संस्थापक और चौबीसवें एवं अंतिम तीर्थंकर महावीर का जन्म कहाँ हुआ था? तो ये कुंडग्राम में हुआ था। महा-, महावीर का जन्म, बचपन का नाम वर्धमान था और कुंडग्राम जो है वो वैशाली में पड़ता है। ओके, महावीर के जन्म स्थल कुंड, कुंडग्राम जो है बिहार के किस जिले में है? तो वैशाली में है। महावीर के महा-, महावीर स्वामी का जन्म का वर्ष आमतौर पे 540 ईस्वी माना जाता है। महावीर स्वामी के पिता का पिता सिद्धार्थ का संबंध किससे था? तो वज्जी संघ से था। सिद्धार्थ वज्जी संघ के गणराज्य कुंडग्राम के सात्विक क्षत्रियों में से प्रमुख थे। आगे देखते हैं कि महावीर स्वामी की माता त्रिशला यानी कि विदेह दत्ता राजकुमारी थी कहाँ की? तो ये लिच्छवी की राजकुमारी थी। त्रिशला लिच्छवी प्रमुख चेतक की बहन थी। महावीर स्वामी ने अपना अंतिम उपदेश दिया था कहाँ पे? तो पावापुरी में दिया था। पावापुरी बिहार के नालंदा जिला में स्थित है।
महावीर की मृत्यु जो हुई, निवाण जो हुई थी वह कहाँ पे? तो पावापुरी में हुई थी। प्रथम जैन संगीति का आयोजन कहाँ हुआ था? तो पाटलिपुत्र में हुआ था। प्रथम जैन संगीति का आयोजक किसके शासनकाल में हुआ था? तो चंद्रगुप्त मौर्य ने करवाया था। ओके, उन्हीं के शासनकाल में हुआ था। प्रथम जैन संगीति की अध्यक्षता किसने की थी? तो स्थूलभद्र ने किया था। आगे देखते हैं कि प्रथम जैन संगीति का आयोजन जो था वो पाटलिपुत्र में हुआ था, जिसमें कार्य हुए थे। कौन कौन से कार्य हुए थे? तो ये है आपका दोनों, यानी कि जैन धर्म ग्रंथों को अंतिम रूप से संकलित कर लिपिबद्ध किया गया और जैन धर्म के महत्वपूर्ण बारह अंगों का प्रणयन किया गया एवं जैन जैन जो आ, मतलब जैन जो धर्म के दो भागों श्वेतांबर एवं दिगांबर में विभाग विभाजित हो गया। जैन धर्म के बारहवें तीर्थंकर वसुपूज्य की जन्मस्थली कहाँ थी? तो चंपा थी। अब हम इसी इसी के आ, मतलब आगे देखेंगे बौद्ध धर्म। बौद्ध धर्म से कौन कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न हैं तो उसको देखेंगे। तो बौद्ध धर्म के संस्थापक गौतम बुद्ध ने गृह त्याग के उपरांत सर्वप्रथम कहाँ गए थे? तो सर्वप्रथम वो वैशाली के समीप अलार कलाम के आश्रम में गए थे और बुद्ध के जो शिष्य गुरु के नाम था वो अलार कलाम था। गौतम बुद्ध कहाँ कौंडिन्य और पांच ब्राह्मण मिले थे? तो उरुबेला यानी कि बोध गया में उनको कौंडिन्य और पांच ब्राह्मण मिले थे। नेक्स्ट है कि गौतम बुद्ध को ज्ञान का प्राप्त कहाँ हुआ था? तो बोध गया में। आप लोग बोध मतलब बोध का मतलब ज्ञान होना और गया, गया का मतलब वो जगह का, ठीक है। तो इसलिए उनको जो जहाँ ज्ञान की प्राप्ति हुई थी उसको बोध गया कहा गया, ठीक है। गौतम बुद्ध को किस नदी के किनारे ज्ञान की प्राप्ति हुई थी? तो उनको निरंजना नदी के किनारे ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। उन्हें ज्ञान की प्राप्ति बोध गया में निरंजना नदी के किनारे एक पीपल के वृक्ष के नीचे हुई थी। आगे देखते हैं कि राजगृह में आयोजित प्रथम बौद्ध संगीति में कौन से कार्य हुए? तो बुद्ध की शिक्षाओं का संकलन सुत्त और विनय पिटक में हुआ था। इसका आंसर बी होगा। प्रथम बौद्ध संगीति का आयोजन लगभग चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व ईसा पूर्व में हुआ था। द्वितीय बौद्ध संगीति का आयोजन वैशाली में हुआ। इसके द्वारा किए गए कार्य क्या थे? तो इसका आंसर हम लोग देखते हैं नीचे। तो इसका आंसर होगा ए, यानी कि बौद्ध धर्म दो भागों में स्थाविर व महासंघी के रूप में विभाजित हुआ। और द्वितीय बौद्ध संगीति का आयोजन तीन सौ तिरासी में हुआ था, चार सौ तिरासी में प्रथम और तीन सौ तिरासी में द्वितीय। तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन पाटलिपुत्र में हुआ था। इसमें किए गए कार्य क्या थे? तो कुछ कठोर नियम बनाए गए तथा अभिधम्म पिटक का संकलन हुआ था। इसका आंसर जो होगा वो डी होगा। तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन लगभग दो सौ इक्यावन ईसा पूर्व में हुआ था। निम्नलिखित में किस नगर से महात्मा बुद्ध का घनिष्ठ संबंध रहा? तो उपयुक्त सभी, यानी कि बोध गया से, राजगीर से और वैशाली से। ओके, आगे देखते हैं कि महात्मा बुद्ध के पाटलिपुत्र के विनाश के कारणों की भविष्यवाणी की थी, उसमें सम्मिलित थी बाढ़ सम्मिलित था, अग्नि सम्मिलित था, आंतरिक कला सम्मिलित, यानी कि उपयुक्त सभी। ओके, आगे देखते हैं बोध गया में महाबोधि मंदिर बनाया गया जहां गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई है। बीपीएससी फोर्टी फिफ्थ बीपीएससी में पूछा गया है। नेक्स्ट देखते हैं कि प्रसिद्ध बौद्ध सारिपुत्र का जन्म कहाँ हुआ था? तो नालंदा में हुआ था।
अब आगे देख लेते हैं कि मगध साम्राज्य का उत्थान, मगध साम्राज्य का उत्थान के बारे में देखेंगे तो प्राचीन भारत में साम्राज्यवाद की जो शुरुआत है और विकास का श्रेय दिया जाता है वह किसको दिया जाता है? तो मगध को दिया जाता है। मगध राज्य की आरंभिक राजधानी कहाँ थी? तो गिरिव्रज या राजगृह या राजगीर के नाम से जाना जाता है। राजगीर पहाड़ियां से ये घिरी हुई थी। आगे देखते हैं महाभारत तथा पुराणों के अनुसार मगध का सर्वप्रथम राजवंश था, कौन सा था? तो बृहद्रथ वंश था। बृहद्रथ राजवंश जरासंध के पिता बृहद्रथ से आरंभ होता है। मगध जनपद का संस्थापक कौन था? तो बृहद्रथ तथा जरासंध को माना जाता है। ठीक है, मगध साम्राज्य का वास्तविक संस्थापक संस्थापक कौन था? तो ये बिंबिसार था। बिंबिसार का शासनकाल पाँच सौ चौवालीस ईसा पूर्व से चार सौ तिरानवे ईसा पूर्व तक रहा। आगे देखते हैं कि बिंबिसार एवं अजातशत्रु किस वंश के थे? तो हर्यक वंश के थे। बिंबिसार को श्रेणिक तथा अजातशत्रु को कुणिक भी कहा जाता है। बिंबिसार महात्मा बुद्ध का मित्र था। मगध साम्राज्य का उत्कर्ष प्रारंभ हुआ था कब? तो बिंबिसार के शासनकाल में हुआ था। बिंबिसार ने किस राजकुमारी के साथ विवाह किया था? तो इसका आंसर होगा उपयुक्त सभी से, यानी कि कौशल देवी से भी किया था, चेलना से भी किया था और खेमा से भी किया था। बिंबिसार ने वैवाहिक संबंधों द्वारा अपनी स्थिति सुदृढ़ की। कौशल देवी कौशल की और खेमा पंजाब की तथा चेलना जो थी वो वज्जी संघ की रा, राजकुमारी थी। ओके, आगे देखते हैं कि बिंबिसार ने ब्रह्मदत्त को पराजित कर कौन सा राज्य जीता था? तो अंगराज को जीता था। हर्यक वंश का दूसरा शासक कौन था? तो हर्यक वंश का दूसरा शासक जो था वो अजातशत्रु था। अजातशत्रु जो था वो चार सौ तिरानवे से चार सौ इकसठ ईसा पूर्व में उन्होंने अपने पिता बिंबिसार की हत्या कर सत्ता प्राप्त की थी। राजगीर में दुर्ग तथा स्तूप की स्थापना मगध के किस शासक ने की थी? तो अजातशत्रु ने किया था। आगे देखते हैं कि वज्जी संघ के लिच्छवियों को पराजित करने वाला मगध का शासक कौन था? तो अजातशत्रु था। अजातशत्रु के साथ प्रेम संबंध के लिए चर्चित नर्तकी आम्रपाली जो कहाँ की थी? वो वैशाली की थी। अजातशत्रु ने किस राज्य के साथ युद्ध में प्रथम बार रथ मुसल तथा महाशिलाकंटक नामक हथियारों का प्रयोग किया था? तो लिच्छवी के आ, मतलब इसके इसके इस राज्य के साथ इस युद्ध में ये प्रयोग किया था। ओके, आगे देखते हैं कि मगध प्रथम मगध साम्राज्य का चरमोत्कर्ष किस शताब्दी में हुआ था? तो ईसा पूर्व छठी शताब्दी में हुआ था। पाटलिपुत्र नगर की स्थापना किस शासक ने की थी? तो उदयन ने की थी। ऑप्शन बी सही है। अजातशत्रु के बाद उदयन मगध की गद्दी पे बैठा। उसने उदय उसने उदयभद्र भी कहा गया, उसे उदयभद्र भी कहा गया है। किस राजा ने पाटलिपुत्र को सर्वप्रथम मगध की राजधानी बनाया? तो उदयन ने पाटलिपुत्र को सर्वप्रथम अपना राजधानी बनाया। हर्यक वंश का अंतिम शासक कौन था? तो हर्यक वंश का अंतिम शासक जो था वो नागदशक था। हर्यक वंश के उपरांत मगध पर किस वंश की सत्ता स्थापित हुई? तो हर्यक वंश के बाद शिशुनाग वंश की सत्ता स्थापित हुई। शिशुनाग वंश का संस्थापक जो था वो शिशुनाग था।
नेक्स्ट देखते हैं कि सर्वप्रथम मगध के किस शासक ने गिरिव्रज यानी कि राजगृह के अतिरिक्त वैशाली को भी अपनी राजधानी बनाया? तो शिशुनाग था। नेक्स्ट देखते हैं कि किस शासक ने पाटलिपुत्र को पुनः राजधानी बनाया और तब से मगध साम्राज्य की राजधानी पाटलिपुत्र ही रही? तो ये है कालाशोक। कालाशोक को काकवर्ण भी कहा जाता है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं कि द्वितीय बौद्ध संगीति का आयोजन किसके शासनकाल में हुआ था? तो कालाशोक के शासनकाल में हुआ था। द्वितीय बौद्ध संगीति का आयोजन कहाँ हुआ था? तो वैशाली में हुआ था। द्वितीय बौद्ध संगीति का समिति का आयोजन तीन सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में हुआ था। द्वितीय बौद्ध संगीत की संगीति की अध्यक्षता किसने की थी? साबक मीर ने किया था। नंद वंश का संस्थापक कौन था? तो महापद्म नंद था। झा एवं श्रीमाली की पुस्तक प्राचीन भारत में नंद वंश का संस्थापक महानंदिन को बताया गया है। आगे देखते हैं कि मगध के किस शासक को कली का अंश, परशुराम अवतार, क्षत्रियों का क्षत्रियों का नाशक और सर्वछत सर्वछत्रांक एक छत्र और एक राट कहा गया है। तो किस शासक को कहा गया है? तो ये कहा गया महापद्मनंद को कहा गया। नंद वंश का अंतिम शासक कौन था? तो घनानंद था। प्रथम बौद्ध संगीति का आयोजन किसके शासनकाल में हुआ था? तो अजातशत्रु के काल में हुआ था। इस आयोजन का लगभग चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में हुआ था। प्रथम प्रथम जो बौद्ध संगीति का आयोजन कहाँ हुआ था? वो हुआ था राजगृह यानी कि गिरिब्रज में हुआ था। आगे देखते हैं कि प्रथम बौद्ध संगीति की अध्यक्षता किसने की? तो प्रथम जो बौद्ध संगीति की अध्यक्षता जो है उसने महाकश्यप ने की थी। मगध साम्राज्य में कलिंग का विलय सर्वप्रथम किया किया था। मगध साम्राज्य में कलिंग का विलय सर्वप्रथम किसने किया था? तो महापद्मनंद ने किया था। निम्नलिखित में से मगध का कौन सा राजा सिकंदर महान का समकालीन था? तो घनानंद जो था वो सिकंदर राजा सिकंदर महान का समकालीन था। सिकंदर के आक्रमण के समय मगध का शासक घनानंद था। ओके, नेक्स्ट देखते हैं कि निम्नलिखित में किस राजा ने पाटलिपुत्र को बसाया था? तो ये है उदयन ने बसाया था। ओके, नेक्स्ट देखते हैं कि मगध के शासक अजातशत्रु ने किसके आक्रमणों के प्रतिरोध में गंगा और सोन के संगम पर अवस्थित पाटलिग्राम को सुरक्षित तथा किलों को सुसज्जित किया, जो आगे चलकर पाटलिपुत्र नगर बना। तो ये था वैशाली के ब्रिजियों के द्वारा। ओके, तो चलिए आज के इस बिहार स्पेशल के एपिसोड में इतना ही। मिलते हैं फिर बहुत जल्द ही अगले एपिसोड में। अगर ये आप लोगों को ये मतलब सीरीज अच्छा लगेगा तो आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइए। और हाँ, आप लोग वीडियो देख लेते हैं लेकिन कमेंट नहीं करते हैं, ये बहुत ही गलत बात है। तो आप लोगों को कमेंट करके सुझाव दीजिएगा, तब इसको आगे बढ़ाया जाएगा, नहीं तो इसको स्टॉप कर दिया जाएगा, ठीक है। और मेरे ख्याल से ये जो बुक है और ये जो सीरीज, बस आप लोगों को क्या करना है, इसको ईयरफोन लगा करके कान में और एक से दो बार आप लोग सुनिएगा तो याद हो जाएगा, ठीक है। और ये ये बहुत ही अच्छी बुक है और इससे जो एक्स्ट्रा जो बिहार स्पेशल जो कोई प्रश्न आते ही नहीं है, इसमें मैं सारे टॉपिक को करवा दूंगा, लगभग वन वीक के अंदर में मैं करवा दूंगा।
गारंटी के साथ आप लोग इसको याद करके, और इसमें गारंटी के साथ एक भी बिहार स्पेशल का क्वेश्चन आप लोगों का नहीं छूटेगा और नहीं छूटना चाहिए। बस आप लोग इस वीडियो, वीडियो को ध्यान से देखिए, और हाँ, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं बहुत जल्द ही नेक्स्ट एपिसोड में, और आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद G S I Q education के साथ जुड़ने के लिए और इतना सारा प्यार देने के लिए।